हेलो बच्चों, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जनरल इंग्लिश के क्वेश्चन। हम लोग कर रहे हैं HNB Garhwal University का BEd. Entrance का क्वेश्चन पेपर 2019 में जो आया था। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले हम लोग और भी क्वेश्चंस कर चुके हैं, इंग्लिश के भी, और जनरल नॉलेज को पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी है तो पहले वो वीडियोस जाकर देखिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर 130 क्वेश्चंस हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जनरल इंग्लिश के 30 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 31 पर। यहाँ पर 31 से लेके 135 तक के जो क्वेश्चंस हैं वो हमारे सिमिलर क्वेश्चंस हैं, उनमें हमें एक जैसी चीज़ें बतानी हैं। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें हमें क्या बताना है कि हमारे बोल्ड में क्वेश्चन में जो दो शब्द दिए हुए हैं उनके बीच में जो रिलेशन है वैसा ही रिलेशन वाला हमें एक पेयर ढूंढ के निकालना है ऑप्शंस में से। तो इस, तो यहाँ पर हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है वो है टैगोर और गीतांजलि। गीतांजलि एक कविता है जो कि टैगोर ने लिखी थी, तो ऐसा ही सेम रिलेशन हमें ऑप्शंस में ढूंढना है। यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शंस है, Madame Curie, radium, Shakespeare, Skylark, Dickens, Oliver Twist और नोबल और डायनामाइट। तो हमें इसमें चूज़ करना है। तो बेसिकली यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में वो सेम रिलेशन है, क्योंकि डिकेंस जो है, चार्ल्स डिकेंस, उन्होंने ओलिवर ट्विस्ट लिखी है और टैगोर ने गीतांजलि लिखी है, तो ये दोनों चीज़ें सेम है। इसके अलावा नोबल और डायनामाइट का रिलेशन है, पर नोबल ने इन्वेंट किया था डायनामाइट को, तो ऐसे कोई वो उनकी लिखी हुई पोयम या कोई बुक नहीं है। इसी तरीके से मैडम क्यूरी और रेडियम की भी और शेक्सपियर और स्काईलार्क की भी सेम बात है। शेक्सपियर और स्काईलार्क का तो कोई रिलेशन ही नहीं है। तो इस तरीके से रिलेशन हमारे डिकेंस और ओलिवर ट्विस्ट में ही है, जो कि हमारा टैगोर और गीतांजलि से मैच करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डर्थ और सरप्लस। तो डर्थ और सरप्लस का मीनिंग क्या है? डर्थ का मतलब है कमी होना बहुत ज़्यादा, और सरप्लस का मतलब है ज़रूरत से ज़्यादा होना। तो ये अपोजिट हैं एक दूसरे के, तो हमें ऑप्शंस में अपोजिट ढूंढने हैं। ऑप्शंस देखते हैं क्या है। टच रिपल्शन फर्स्ट ऑप्शन है, then dream, fantasy, simple, complicated, true, unbelievable. तो इसमें हमें बताना है कौन सा पेयर सेम रिलेशन रखता है डर्थ और सरप्लस से। तो यहाँ पर जो सेम रिलेशन रखता है वो है सिंपल एंड कॉम्प्लिकेटेड, क्योंकि सिंपल और कॉम्प्लिकेटेड एक दूसरे के एग्जैक्ट अपोजिट हैं, जैसे कि डर्थ और सरप्लस है। इसके अलावा जो आप बाकी ऑप्शन देख रहे हैं वो इसलिए सही नहीं है क्योंकि वो एक दूसरे के एग्जैक्ट अपोजिट नहीं है। जैसे कि ड्रीम और फैंटेसी सेम चीज़ है, ट्रू और अनबिलीवेबल भी पूरी तरीके से अपोजिट नहीं है, और टच और रिपल्शन भी अपोजिट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैनवस और पेंटर। तो कैनवस और पेंटर के बीच में जो रिलेशन है वैसा ही सेम रिलेशन हमें ऑप्शंस में से देखना है। तो पहला ऑप्शन है लेदर शू, दूसरा ऑप्शन है चेजल वुड, तीसरा है हमारा ब्रश और पैलेट, और चौथा है मार्बल और स्कल्पचर। तो यहाँ पर हमें बताना है सेम रिलेशन किसमें है। तो सेम रिलेशन मार्बल और स्कल्पचर में है, क्योंकि जो पेंटर है वो कैनवस पर पेंटिंग बनाता है। उसी तरीके से जो मूर्तिकार होता है वो मार्बल के मदद से मूर्ति बनाता है, तो इसलिए सेम ऑप्शन है ये, तो डी आंसर होगा।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है डॉन एंड डस्क। तो डॉन और डस्क का हमें बताना है। तो डॉन का मतलब होता है जो सुबह से रिलेटेड हो और डस्क का मतलब जब दिन ढल जाता है। तो यहाँ पर दिन और रात से रिलेशन है। तो हमारे पास यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, morning, afternoon, joy, happiness, day, night, sad, sorrow. तो यहाँ पर जो सबसे अप्रोप्रिएट ऑप्शन है इसके लिए वो है डे नाइट, क्योंकि यहाँ पर भी डे और नाइट की ही बात करी जा रही है। तो यहाँ पर डे नाइट इसका सही ऑप्शन होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, 135 पर, हॉर्स एंड स्टेबल। तो घोड़ा और अस्तबल ये हमारा एक पेयर है, इसके सिमिलर हमें ढूंढना है, यानी एक जानवर और उसके रहने की जगह, इस जैसा जहाँ पे हमें मिलेगा वही हमारा सही ऑप्शन होगा। ऑप्शन चार है हमारे पास, trees, orchard, flowers, garden, lion, den और प्लांट हेज। ठीक है, तो यहाँ पर जो सबसे अप्रोप्रिएट ऑप्शन है वो है लायन और डेन, क्योंकि लायन एक जानवर है और वो डेन में रहता है, जो कि बिल्कुल सिमिलर है हॉर्स और अस्तबल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पर। यहाँ पर 136 से लेके 140 तक के जो क्वेश्चंस है उसमें हमें पार्ट ऑफ स्पीच बताना है, यानी हमें एक पूरा सेंटेंस दिया रहेगा, उसमें एक शब्द दे दिया जाएगा और शब्द को हमें बताना है कि वो क्या है, कंजक्शन है, वर्ब है, एडवर्ब है, क्या है, तो हमें इस पर बताना है। तो पहले क्वेश्चन पे चलते हैं, question number 136, the driver jumped off the car in this sentence off is. तो इस सेंटेंस में बताना है ऑफ क्या है। ऑप्शंस हैं कंजक्शन, प्रेपोजिशन, एडवर्ब या एडजेक्टिव। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि कंजक्शन का मतलब क्या है, प्रेपोजिशन, एडवर्ब, एडजेक्टिव, इन सब चीज़ों का मतलब क्या है। अगर आपको पता है तो आप इसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो जिसका आंसर होगा वो होगा प्रेपोजिशन। अब इसका आंसर प्रेपोजिशन क्यों होगा, क्योंकि प्रेपोजिशन हमें पोजीशन बताता है किसी भी चीज़ की। तो यहाँ पे कहा गया है कि ड्राइवर कार से जंप कर गया, तो कहाँ से जंप किया, वो जो पोजीशन है वो प्रेपोजिशन ही बता सकता है हमें, तो इसलिए इसका आंसर होगा प्रेपोजिशन, ऑप्शन नंबर बी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, look before you leap in this sentence before is. तो हमें यहाँ पे बताना है कि ये प्रेपोजिशन है, कंजक्शन है, एडवर्ब है या क्या है। तो इसमें हमें एलिमिनेशन मेथड यूज़ करना है। इसमें हम ये देखेंगे कि कौन से ऑप्शन नहीं हो सकते हैं। तो यहाँ पर एक तो नन ऑफ द अबव भी, अगर हमें तीनों ही ऑप्शन सही नहीं लगेंगे तो हम नन ऑफ द अबव भी लगा सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे ये प्रेपोजिशन तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, कंजक्शन भी नहीं हो सकता है, क्योंकि कंजक्शन क्या करता है, दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम करता है, जो कि यहाँ पे नहीं हो रहा है। इसके अलावा एडवर्ब और नन ऑफ द अबव में एक ऑप्शन हो सकता है, तो जो इसका आंसर है वो है एडवर्ब। ठीक है, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा एडवर्ब। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। It was his only chance in the sentence only is. यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, एडजेक्टिव, एडवर्ब, प्रेपोजिशन या कंजक्शन।
तो ओनली को हम एडजेक्टिव की तरह भी इस्तेमाल करते हैं, एडवर्ब की तरह भी इस्तेमाल करते हैं, पर हमें ये पता होना चाहिए इस सेंटेंस में ओनली का क्या मतलब है। तो ये जो सेंटेंस है इसमें ओनली एज ए एडजेक्टिव इस्तेमाल किया गया है। जब हम ओनली को एज ए एडजेक्टिव इस्तेमाल करते हैं तो उस दौरान क्या होता है, हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं सेंटेंस में कि कोई चीज़ कितनी है हमारे पास, है ना, अमाउंट एक तरीके से उसका या नंबर हम उसका बताने की कोशिश करते हैं। और एडवर्ब की तरह जब इस्तेमाल करते हैं तो हम लोगों को बताने की कोशिश करते हैं कि सिर्फ इतने लोग, सिर्फ इतना, ये सब चीज़ें इस तरीके से होता है। तो एक थिन लाइन है इसके बीच में। तो यहाँ पर क्योंकि हम चांस कितने हैं वो बताने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसलिए इसका एडजेक्टिव आंसर होगा। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 139, she is rather intelligent, in this sentence rather is. तो यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, कंजक्शन, आर्टिकल, एडवर्ब और प्रेपोजिशन। तो यहाँ पर हमारे पास जो इसका आंसर है वो है एडवर्ब। ये एक एडवर्ब होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि कंजक्शन ये हो नहीं सकता है, यहाँ पे कोई सेंटेंसेस नहीं जोड़े जा रहे हैं, आर्टिकल नहीं हो सकता क्योंकि आर्टिकल ए, एन और दा ही होते हैं। प्रेपोजिशन भी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे किसी की पोजीशन नहीं बताई जा रही है, तो सिर्फ एडवर्ब ही एक ऑप्शन बचता है और एडवर्ब ही इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, can you tell me how to get to the railway station, in this sentence the is. तो यहाँ पे द हमें बताना है, कंजक्शन है, एडवर्ब है, प्रपोजिशन है या आर्टिकल है। ठीक है, तो जो इसका आंसर है वो है article, option number B article इसका आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन पे। ये जो क्वेश्चन है 141 से 145 तक, इसमें हमें क्या करना है, जो बोल्ड में हमें वर्ड्स दिए हुए हैं सेंटेंस में, तो उनका हमें मीनिंग बताना है एक तरीके से। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। जब क्वेश्चन पढ़ेंगे तो हमें समझ में आएगा। Indians are going places in the field of software technology. तो गोइंग प्लेसेस का यहाँ पे क्या मतलब है? ऑप्शन है गोइंग अब्रॉड यानी कि देश से बाहर जाना, going to spaces, going by air, by air जाना, स्पेस में जाना, या फिर ऑप्शन नंबर डी सक्सेसफुल होना। ठीक है, तो यहाँ पर गोइंग प्लेसेस का मतलब होता है सक्सेसफुल होना, कामयाब होना। अगर हम कहीं पे कामयाब हो रहे हैं किसी फील्ड में तो हम बोलेंगे going places in the field of science या सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी या कुछ भी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। For any organisation to be successful it is important that everyone is on the same page. सबका एक पेज पे होने का क्या मतलब है कि सब लोग मीटिंग में प्रेजेंट हो, या फिर अपने वर्क को रजिस्टर उन्होंने करा रखा हो, या फिर सबको सेम फीस दी जाती हो, या फिर सब सेम तरीके से सोचते हो। तो हमें इसमें बताना है being on the same page का क्या मतलब है। तो जो इसका आंसर है वो है think in a similar way. जब हम किसी के साथ सिमिलर वे में सोच रहे होते हैं बिल्कुल उसी तरीके से, तो हम उसके साथ सेम पेज पे होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, he can not make both ends meet. तो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं। बोथ एंड मीट का क्या मतलब है? Work hard, Earn enough, control affairs या मैनेज दी बिजनेस। तो अर्न इनफ है इसका मतलब कि अगर कोई बोथ एंड्स मीट हो पा रहे हैं, इसका मतलब वो उतना कमा सकता है जितने की उसको खर्च करने की ज़रूरत है, जितने उसके खर्चे हैं उतना वो कमा सकता है। अगर can not make both end meet, इसका मतलब वो उतना नहीं कमा पा रहा है जितने की उसके खर्चे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। He never manipulate things, he always call a spade a spade. ठीक है, वो कभी भी चीज़ों को मैनिपुलेट नहीं करता है। He always call a spade a spade. तो हमें इसमें बताना है अ स्पेड अ स्पेड का मतलब क्या है। Calling a spade a spade इसका मतलब क्या है। चार ऑप्शन है, टू डिसरिस्पेक्ट, किसी को डिसरिस्पेक्ट करना, टू से इन एंगर, गुस्से से बात करना, टू स्पीक प्लेनली, प्लेनली बात करना, या फिर टू मैनिपुलेट। तो यहाँ पे जब सीधा ही बता दे कि मैनिपुलेट तो किया ही नहीं है उसने चीज़ों को, इसका मतलब वो सीधे सीधे कहता है जो भी कहता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, टू स्पीक प्लेनली, यानी बिना किसी बात को मोड़े तोड़े हम सीधा अगर कोई चीज़ बोल देते हैं तो इसका मतलब ये होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। They were offered six months rent in lieu of notice to vacate the building. In spite of, in place of, despite of या इन एडिशन ऑफ। तो इसका होगा इन प्लेस ऑफ, क्योंकि छः महीने का रेंट उनको ऑफर करा जा रहा है ताकि वो उस बिल्डिंग को खाली कर दें, तो उसकी जगह, खाली करने की जगह उनको रेंट दिया जा रहा है, तो इन प्लेस ऑफ इसका आंसर होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन पर। यहाँ पर 146 से लेके 150 तक के क्वेश्चंस जो हैं वो, अ, उसमें क्या हमें बताना है कि जो एक सेंटेंस उसमें एक जो वर्ड है वो बोल्ड किया हुआ है, उसका रिप्लेसमेंट हमें बताना है कि उसकी जगह कोई और वर्ड आ सकता है या नहीं। पहला क्वेश्चन है the police are trying to solve the mystery. तो पुलिस कोशिश कर रही है कि मिस्ट्री सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है हमारे पास, was trying, has been trying, is trying या नो इम्प्रूवमेंट, है ना। तो आर की जगह क्या आ सकता है, तो इसका जो सही आंसर है वो है नो इम्प्रूवमेंट। यहाँ पे आर की जगह आर ही आएगा, कुछ और नहीं आ सकता, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। He is sleeping for five hours, ठीक है, वो पाँच घंटे से सो रहा है, तो इस स्लीपिंग की जगह क्या आना चाहिए। चार ऑप्शन है, was sleeping, has been sleeping, have been sleeping या नो इम्प्रूवमेंट। तो इसका जो आंसर है वो है हैज़ बीन स्लीपिंग, क्योंकि वो सो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है हैज़ बीन स्लीपिंग में आएगा, तो इसलिए इसका आंसर बी होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The train left before we reach the station. इससे पहले कि हम स्टेशन पहुंचते ट्रेन जा चुकी थी, तो लेफ्ट की जगह क्या आना चाहिए, had left, would have left, had had left या कोई इम्प्रूवमेंट में इसकी ज़रूरत नहीं है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो होगा A, had left. The train had left before we reach the station.
नेक्स्ट क्वेश्चन है when we saw him last he ran to catch a bus. तो यहाँ पे रैन की जगह क्या आना चाहिए, has ran, had run, was running या नो इम्प्रूवमेंट। तो इसका आंसर होगा वॉज रनिंग, यानी जब हमने उसको देखा लास्ट तो वो भाग रहा था बस को पकड़ने के लिए। तो यहाँ पे पास्ट कंटिन्यूअस आना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा, वॉज रनिंग। नेक्स्ट और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है, the doctor said that there was no cause of anxiety. Doctor ने बोला कि कोई भी कारण नहीं है एंजाइटी का। तो यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, cause to, cause for, cause with या नो इम्प्रूवमेंट। तो इसका आंसर होगा नो इम्प्रूवमेंट। कॉज ऑफ ही होता है हमेशा कि किसी चीज़ का कारण, तो कॉज ऑफ ही होगा इसका, इसलिए इसमें कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं होगा। तो बच्चों इस तरीके से ये हमारे कुछ क्वेश्चन थे जनरल इंग्लिश के, बाकी जो क्वेश्चन है वो हम अगले लेक्चर्स में करेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।